नमस्कार प्यारे बश्चू हम कर रहे थी आठमी कज़्चा का अध्याय एक जिसकी एक्सरसाइज 1.1 हमने पहले ही कर ली है आज हम एक्सरसाइज 1.2 को कुछ शुरू करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 1.2 का पहला प्रेशन है निमन संख्याओं को संख्या रिखा पर निरूपित करें ये दो संख्याओं हैं इनको हमने संख्या रिखा पर निरूपित करना है संख्या रिखा के बारे में आपने छोटी कक्षाओं के बारे में पहली पढ़ चुके हूँ लेकिन वहाँ वाली संख्यारिका और यहाँ वाली संख्यारिका इनमें थोड़ा सा अंतर आता है अंतर क्या आता है पहले जब आप संख्यारिका पर कोई संख्या को निरुपित करते थे तो उस वक्त आपको परमे संख्या ही नहीं दियोती थी मतलब इस तरह की प्रमें संख्या हैं जो एक प्रमें के रूप में हैं आपको सीधा ही जो अंक था पूर्णा अंक था जैसे माइनस दो, माइनस तीन तीन, जीरो, पांच ऐसे करके नंबर कहा जाता था कि संख्यारिका पर निरूपित करें तो आप क्या करते थे इस तरह निशान लगा देते थे ये मादो हमारे पास एक संख्यारिका है इस साइल माइनस इस साइल प्लस आपको कहा जाता था कि माइनस पांच को इस संख्यारिका पर निरूपित करें तो आप क्या करते थे बिल्कुल बीच में होता है 0 यहां पी माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 पूरा नहीं आ रहा है तो इसको हम में टेके थोड़ा सा आगे बढ़ा देखें माइनस 4 फिर माइनस 5 और इसमें यह होता था कि इनका जो आपसी अंतर है जो मैंने निशान लगाई है यह सेम रहना चाले है तो यह हमारा माइनस 5 इस जगा पर आ लगता था अब आपके सामने प्रॉब्लम यह है कि आप इस 7 पटा 4 को संख्या रिखा पर कैसे निरूपित करोगी यह आपके पास एक संख्या रिखा है तो आपने 7 पटा 4 को इस संख्या रिखा पर निरूपित करना है तो जो जी संख्या रिखा है इसका जो नंबर दिया हुआ है वो डिरेक्टली आप यहां पर नहीं दिख सकते नहीं आपको दिखता है कि 7 पटा 4 यहां पर कहां आएगा कूर्णार्क में तो होता था कि वो संख्या रिखा के उपर आ जाते थी इस साइड नेगटिव होते थी इस साइड पोस्तिव एक दो तीन चार इस तरह आप लिखते जाते थी तो है ना आपनी कर्षा में संख्या रिखा पर निरूपित करना एक प्रॉब्लम बालिवा पहले जिए निशान लगा लिए एक दो तीन चार पांच तो आप इसको संख्या रिखा पर सही तरह से नहीं दिखा सकते कुछ ना कुछ गल्टी रहे तो इसका तरीका क्या हुआ फिर तरीका यह है हमें देखो प्लस का चाहिए ना जी कि इसके आगे कोई पी माइनिस का निशान नहीं लगा भाट प्लस पा है यह यह yar ie उसलिए इससाइग न्यूधर पॉशलिए प्ósटिफर यह पहले वाली बात है अब कि इसके बीचे रिखो क्या रिखें लूप है इसके लिच्ची 4 है तो हम क्या करेंगे इसका जो पहला निशान है वो 1 बटा 4 अला है उसके बाद दूसरा निशान 2 बटा 4 तीसरा निशान 3 बटा 4 चॉब्टा 4 चार जो 1 है हमारा उसके बाद 5 बटा 4 ठीक है? इसके बाद आपता है 6 बटा 4 फिर 7 बटा 4 8 बटा 4 अगर हम इसके बाद लिखती है 8 बटा 4 8 बटा 4 क्या आएगा? इसको जब हम कट आउट करेंगे इसको कट आउट किया तो डेक आगया था इसको कट आउट किया तो हमारे पास आगया 2 ओके? हमने क्या दिखाना था? प्लस का 7 बटा 2 तो ये बड़ा है हमारा प्लस का 5 बटा चाल ये हमाला आंसर आगया अब इसी पहले प्रेशन में ही अभी हम रुखते हैं दूसरे पर नहीं जाते हैं आपको एक चीज समझाना चाहता हूं कि सपोज कर लो कि आपने इसको पहले नंबर लाईन ले लिखते होगी इस प्रेशन को पहले हम यहां पर जीरो लिखते हैं फिर एक लिखते फिर दो लिखते हैं न हमने साथ बटा चाहा दिखाना था तो नीचे चाह है नीचे वाले चाह का मतलब यह हुआ कि हर एक पार्ट कितने बार गोमे बटा हुआ है चार बागों बटा हुआ है जैसे देखो यहाँ 0 था फिर 1 आया फिर 2 आया हर एक पार्च कितने बागों मेernे बटा हुआ है एक बाग, दो बाग, तीन बाग और 4 बाग अब यहाँ पर बराबर बराबर चार बागों मेernे बाठकना बड़ा मुश्किल हो जाता है और बराबर दूरी पर निशान भी नहीं देती है इसलिए हमने जो एक वटा चार वाला पार्ट था उसको ही पहला निशान में दिया ठीक है तो यह तरीका याद रखना कि जब भी आपको इन भी निगी रूप में संख्या दी हो उसको हमने संख्या रेखा पर निरूपित करना हो और भी प्रशन करेंगे आपको काफी प्रैक्टिस हो जाएगी इसकी संख्या रेखा पर निरूपित करना हो तो उसके जो हर्भगा उसके जो पार्ट है वही हम लेकर चलेगे क्लियर अब इसका दूसरा प्रेशन हम देखते हैं माइनस पांच बटा शे इसको हम संख्यारिका पर निरूपित कैसे करेंगे माइनस पांच बटा शे के लिए हम नंबर लाइन ब्रॉ करते हैं हमने माइनस का जो नंबर है उसको संख्यारिका पर दिखाना है इस साइड माइनस है इस साइड प्लस है तो हम अपनी जीरो कहां पे लिखें हम जीरो इस साइड लिखें क्यों क्योंकि जीरो के हमने इस साइड वाला जो वोर्शन है इसको हमने यूज करना है इसके लिखें त तो 5 बटा 6 है जो कैसे दिखाएंगे पहले आपको बता दिया है इसका नीचे हर कौन सा है 6 पहला निशान क्या लेगे का फिल 1 बटा 6 दूसरा निशान 2 बटे 6 तीसरा निशान 3 बटा 6 छॉल्था निशान 4 बटा 6 पांत वा निशान 5 बटा 6 यहां पर मैं गलती कर रहा हूँ अपने नोटिस किया शायद नहीं किया गलती क्या है 0 के left side हम चल रही है यह होता है left hand side यह होता है right hand side हना तो left hand side 0 के जो होता है वो minus के निशान होते हैं सारी minus के अंग होते हैं और 0 के right hand side plus 10 तो यहां पर क्या लिखेंगा minus minus 3 बटा minus 4 बटा minus 5 बटा 6 फिर minus 6 बटा 6 जे क्या आज़ेगा कट कटा का minus का 1 clear तो हमने क्या इस्प्ली करना था संख्या रिखा पर यह बादा यह हमारा अंसरा गे यह था हमारा पहला प्रेशन इन दोनों संख्याओं को हमने संख्या रिखा पर कैसे निरूपीद करना था अब बारियातिये प्रेशन नमबर 2 की प्रेशन नमबर 2 हमें कहता है minus 2 बटा 11 minus 5 बटा 11 minus 9 बटा 11 को संख्या रिखा पर निरूपीद करें इन तीनों संख्याओं को हमने एक ही संख्या रिखा पर निरूपित करता है तो इसका solution जाल क्या होगा संख्या रिखा बिनाती है हम सबसे बेले ओके यह हमारे पास left hand side यह हमारे पास right hand side बीट में 0 बनती है तो हमने जो संख्या रिखा पर अंक निरूपित करने हैं वो सारे कौन से हैं minus A है तो हम 0 किस साइड लिखें इस साइड लिखें क्योंकि हमने minus वाला यह वाला area इसका यूज करना है यह plus है तो नीचे क्या है हमारे पास यहां पे इसके हर्ग में गया है 11 है तीनों के हर्ग तो हम 1 बटा 11 से शुबू करेंगे यहां पे पहला निचान minus 1 बटा 11 दूसरा निचान minus 2 बटा 11 तीसरा निचान minus 3 बटा 11 चौक्ता निचान minus 4 बटा 11 पांचमा निचान minus 5 बटा 11 फिर minus 6 बटा 11, minus 7 बटा 11, minus 8 बटा 11, minus 9 बटा 11, minus 10 बटा 11, minus 11 बटा 11 11 बटा 11 कैंसल ओट होकर यह हमारा minus का 1 आ गया है और यह हमारी 0 से है अगर आपको प्रश्चन पेपर में आपता है तो आपने इन जो निचान है यहाँ पे थोड़े थोड़े गोले लगा कर यहाँ पे डिस्प्ले करते ना है कि यह हमारे अंग हैं जो आपने उच्छे तो आपने उच्छे ठीक है यह हमारा आंसर आ गया है इसके बाद प्रश्चन नंबर तीन जो है प्रश्चन नंबर तीन में पूचा गया है ऐसी पांच परमेश अंख्याएं दिखीं जो दो से छोटी हों पांच परमेश संख्याएं जो दो से छोटी हों वो बताओ कौन से यह बिल्कुल असा प्रश्चन है संख्या रिखा बना लो एको संख्या रिखा लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड बीच में जीरो यहाँ पे एक यहाँ पे दो है इस साइड माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस पांट ऐसे जबता रहेगा अब आप सोचोगे कि मैंने इस साइड कि उन्ही संख्याइं दिखी उसने क्या कहा है पांच प्रमे संख्याइं बताएं जो दो से चोटी है किस से चोटी है दो से तो दो से इस साइट बाली सभी संख्याइं दो से क्या होंगी फिर चोटी हो जाएगी तो आपका आंसर क्या आएगा यहां से स्टार्ट करतो एक, जीरो, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस जाट, जितनी मर्ची लिखते गए याँ यह सबी संख्याएं दो से छोटी है अगला प्रशन प्रशन है हमारे पास माइनस दो बटा पांच और एक बटा दो के मन्दे दस प्रशन जाएं जाट करें अब क्या है आपको दो नमबर देंगी इनोंने इनकी बीच में दस प्रशन जाएं हमने जाट करके दिखाने केज़ तो हम कैसे जाट करेंगे इसका हल क्या है देखो बेटा जब आपको 20 दी गई होती है यह दोनों 20 नहीं परमेशन क्या हो के रूप में यह 20 भी है परमेशन क्या तो एक, बाइनस, एक, दो, तीन, चार यह भी होती है ना लेकिन जब पीवटा क्यों की फॉर्म में है क्यों चो है, जीरो भी नहीं है लेकिन एक भी नहीं है कोई संख्या और है अगर इसका हर एक होता तो जी एक भी नगा रूप ना लेता जैसे माइनस दो बटा एक होता तो माइनस दो ही हो जाता हम दिखा सकते है इनके बीच में दस परमेशन क्या हैं हम कैसे गया करेंगी तो सबसे पहले इसका जो इन दोनों का हर है यह बावा इनको प्रापर करना हो कैसे करेंगी माइनस दो बटा पांच और एक बटा दो के मत दिखा यही निकालनी है ना हम नी यहां से आप प्रेशन को स्टार्ट करें या अब इनका रूप हम चेंज करते जाएगी पांच और दो इनका एलसीम क्या है एलसीम निकालनी का फॉर्णूला आपको पहले भी पता दिया था कि बड़े जो नंबर है उसका पहाड़ा शुरू करते हो पांच एक पांच दो के पहाड़े में आता है नहीं आता 5 दूली 10 2 के पहाड़े में आता है तो 10 इसका रूसीम आ गया है अगर एमका रूसीम 10 आया रूसीम केतना आया लिखके रख लेते हैं 10 तो माइनस 2 प्राप पांच नीचे हमने 10 बनाना है 2 से γुना कर दो अगर हम किसी संक्रा को नीचे हर ने 2 से गुना करते हैं तो उपर भी 2 से गुना करने पड़ेगी क्यों? क्योंकि 2 से 2 के अंसर हो जाएगा माइनस 2 बटा 5 फिर वहीं बच गेगी प्लियर? और एक बटा 2 है 10 बनाना है नीचे 5 से गुना करतो उपर भी 5 से गुना ठीक? या माइनस 4 बटे 10 और 5 बटे 10 यहां पर ये लर्ड भी लिखते जाओ मत दे के मत दे देखो हमने परमेशन ख्याइग जाद करनी थी इन दोनों के बीच में इनका रूप चेंड करते हैं मैंने ये लिख लिया गुना किया ये बन दे अब भी हमने बीच में 10 परमेशन ख्याइग जाद करनी है थोड़ा सा किसी अंग के साथ दोनों को और गुना कर दो पर नीची ताके इनके बीच में गैप बढ़ता जाए या 10 से गुना कर दो माइनस 4 बटे 10 गुना 10 गुना 10 ठीक है? और 5 बटे 10 गुना 10 गुना 10 के मद्दे क्लियर? तो क्या बन गया हमारी पास? या माइनस 4 बटे 10 और 50 बटे 100 10 गुना 10 कितना उता है? 100 50 बटे 100 के मद्दे क्लियर? इसी प्रेशन को अभी मैं दुबारे एक बार समझा रहता हूँ अगर हम यहां से शुरू करते हैं इस प्रेशन को और उल्टा चलते हैं देखो कोई हमने चेंज की कोई चेंज देखी हमने 0 से 0 कैंसल, 0 से 0 कैंसल 4 बटे 10 यहां भी 5 बटे 10 वही अगे न अब 2 से इसको कट आउट करो 2 दू निचार 2 पान दास तो माइनस 2 बटा 5 इसको 5 से कट आउट करो 5 एकम 5, 5 पान दास हमने इनको सिर्फ गुना करते करते इसका रूप चेंड कर दिया एक्टूल में यह वही संख्या है जो पहली थी ठीक तो इनके मर्जे कितनी मर्जी संख्या है लिखती है आप ठीक है क्योंकि नीचे तो 100 रहेगा माइनस 40 और 50 के बीच में संख्या लिखो कोई भी माइनस 40 और 50 के बीच में क्या संख्या है ली फिर माइनस उन बार भी हाँ ना कि माइनस 40 और 50 के बीच में माइनस 40 इस साइड है मैं 50 प्लस उस साइड है जी ओपी माइनस 40 के बार क्या आएगा माइनस उल्टा चलता है न नंबर लाएं जोती है फिर माइनस 38 माइनस 37 माइनस 36 माइनस 35 कितनी मर्जी लिख लोगा जब जीनवा जाएगा सबके नीचे क्या लिखें कि हम 100 यह हमारा आंसरा जाएगा क्लियर कितनी भी संख्याएं आप दो प्रमे संख्याओं के बीच में इस तरीके से अब कोई भी दो प्रमे संख्याओं आपको दे दी जाए तो उनके बीच में आप कितनी भी प्रमे संख्याओं ज्यात कर सकती है उसके बाद अगला प्रेशन है हमारे पास प्रेशन नमर पांच का पहला भाग़े है दो प्रमे संख्याओं ज्यात करें इसको हम कैसे हल करेंगे देखते हैं लुए है वैसे तो पहले प्रेशन में मैंने डेटेयल में आपको बता दिया कि कि सीभी दो प्रमे संख्याओं की देश में इसको 17 गैयात की चा सकती है आग देखते हैं सुक को 2 और पांच जेंशे हर रेंगे के से स्टार्ट करते हैं दो बटा तिन और चार बटा पांच के मत्य है अब तीन और पांच का LCM क्या आएगा LCM बड़े का पहड़ा परो पांच का पांच के पहड़े में तीन आपता है नहीं पांच को नहीं दस में तीन आपता है नहीं पांच ये पंदरा पंदरा में तीन आपता है यस 15 तीन के पहाड़े में आपता है इसलिए इसका LCM पिक्रा हो गया और दूसरी बात जब किसी भी दो नबरों का कोई भी सांजा गुननखंड नहीं होता तो उनकी जो गुना होती है वही उनका LCM होता है प्लियर अब यहां पे लिखते हैं मुझा दो बटा तीन गुना इसको नब ऐसे करके लिख लो मैंने नीचे 15 बनाना है यह बात तो 3 मेरे पास है बनाना है 15 कितने से गुना करूँ 3 पांजा अना और 4 बटा 5 5 मेरे पास है 15 बनाना है बिक्रिक तो 3 से गुना के मद्दे है क्लियर यह पांच कुनी दस बटे पंद्रा और चाती एक 12 मद्दा के मद्दे है हमने प्रमेशन च्छाई पता करनी है 5 दस और बारा के बीच में कितने हिसंग आई हैं दो ही है अगर हम पूर्ण के देखते हैं उप सुरी एक है ग्यारा के ला तो हम क्या करें इसको दस से गुना करते हैं दस बटा पंद्रा गुना दस गुना दस पहले प्रेशन में भी हमें ऐसे दिया था और 12 वता पंद्रा गुना दस गुना दस के मद्द है, ओकी यहां 10 गुना दस सो, 15 गुना दस एक सो पिजास और 12 गुना दस 120 वता में 150 के मद्द है अब देखो 100 और 120 के अंदर तो बहुत सारी संख्याई है नीचे 100 एक सो पचास लिख लो जितनी मर्जी संख्याई लिख दो आप तो संख्याई कौन सी आ जाएंगी अब हमारा सिजा आंसरा आप जा 101 वटा 180 102 वटा 180 103 वटा 180 जितनी मर्जी संख्याई यहां को लिखते चले जाएंगे यह आपका आंसर आजाएगा अगला प्रेशन है पांच भी भाग का दूसरा प्रेशन माइनस तीन वटा दो और पांच वटा तीन के बंदे वही पांच प्रमेशन के जाएगा दो जो इसके पहले बाट में हमने की है तो इसको कैसे हल करेंगे हल जो जुरूरती नहीं हल करवाने की पहले हमने दो प्रेशन हल कर लिए है और आपको डेटेल भी इसका जो फॉर्मूला है वो क्लियर हो गया है इन दोनों का हर कौन सा है दो और तीन है सबसे पहले हमने अलसीम निकलना है आपको बता है अगर इन दोनों का कोई भी कौमन गुननखंट नहीं है सांजा गुननखंट नहीं है तो दोनों को गुना कर दो अलसीम अड़र का अलसीम निकना आया 6 हम शुरू कहां से करते है माइनस तीन बता दो और पांच बता तीन के मद्ध्य है ओके या हमने नीचे दोनों के 6 बनाना है ये अलसीम बना शुरू माइनस तीन बते दो गुना और पांच बते तीन गुना दो को कितने से कुझा करुके 6 आजाए ये इन से माइनस नौबटा 6 और 10 बता 6 के मद्ध्य है अब देखो जहांबे हमने कितनी प्रमे संखाएं ज्याद करनी है 5 माइनस 9 और 10 के बीच तो पहले बते रही प्रमे संखाएं पड़ी है हमना कौन सी पड़ी है मैंनस आठ मैंनस चे मैंनस पांच मैंनस चाहते को मैंनस तीन मैंनस दो मैंनस एक जीरो एक दो चलता चलता नौ रख चला गए उस साइट भी है है ना नीचे कितना है इनकी चैश्य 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 सभी के नीचे तो यह फारी प्रमेशन क्या है कि इसके विच पे आगे इन दोनों नंबरों के इतनी आगे कोई भी पांच आप ले लो वह आपका आंसर आजाएगा अब इसका तीसरा पार्ट एक बटा चार और एक बटा दो के मद्धे है यह मैं आपको नहीं करवा रहा है क्योंकि बड़ी विडेल से मैंने इनका फॉर्मूला आपको बता दिया आप खुद ट्राइपर के देखना इसको इसी तरह प्रेशन नंबर साथ है तीन बटा पां प्रेशन नंबर 6 में क्या लिखा है इन्होंने माइनस 2 से बड़ी 5 प्रमेशन ख्यानी भी चेंग तो आप क्या करोंगे बिटा नंबर 9 होता है लेफ्ट एंड साइड माइनस होती है राइट एंड साइड प्लस होता है बीच में 0 होता है शुरू करना कहां से करना है है इसकी माइनस 2 से बड़ी चाहिए हमें इस साइड की सारी प्रमेशन क्यारि माइनस 2 से बड़ी है जीरो के बाद कितना होता है 1,2,3,4,5,6,6 जो भी दिख दो आप आंसर दो,3,4,5,6,7,8,9,10 जितनी मस्ती दिख दो यह आपका आंसर आएगा तो आज हमने एक पॉइट दो एक्सिसाइज भी खतम कर ली इसी के साथ हमारा पैला द्याई प्रमी संक्याई पूरी तरह कतम हो तुका है मेरी वीडियोज देखने के लिए धन्यवाद मेरे चैनल को जारा सी जारा सब्सक्राइब करें मेरे टेलेग्राम ग्रूप के साथ दूड़ें और अपने दूसरे फ्रेंड्स के साथ अपने मित्रों के साथ शेयर करें तक उनको भी इन वीडियोज का बेनिफिट मिल सकी थैंक यू